Good morning all of you friends. Friends, आज जो हम लोग टॉपिक को क्लियर करने वाले हैं वह टॉपिक है resistors in parallel. That means इसको हम लोग कहते हैं parallel group. Resistors in parallel में हम लोगों को क्या पढ़ना पड़ेगा, कुछ तो पढ़ना पड़ेगा ना। तो resistors in parallel group में हम लोगों को एक फार्मूला का डिराइव करना पड़ता है और उस फार्मूला के बेस पर हम लोग रेसिस्टेंस को फाइंड आउट करते हैं। और रेसिस्टेंस को किस तरह फाइंड आउट करते हैं, तो ये जो क्वेश्चंस है ना, हो सकता है कि एग्जाम में न्यूमेरिकल्स के रूप में पूछा जाता है पैरेलल ग्रुप के बेस पर, या कभी कभी डेरिवेशन भी पूछ लिया जाता है। तो क्वेश्चन किस तरह पूछा जाता है, पहले हम क्वेश्चन से उसको अवेयर करा लेते हैं ताकि आप लोगों को डेरिवेशन समझना थोड़ा इजी हो जाए। तो क्वेश्चन ये रही कि सर्किट ए और बी के बीच में थ्री रेसिस्टेंस लगा हुआ है। सर्किट ए और बी के बीच में थ्री रेसिस्टेंस लगा हुआ है, ये थ्री रेसिस्टेंस लगा हुआ है। ये रेसिस्टेंस है टू ओम, ये थ्री ओम और ये फोर ओम का। अब बताइए क्वेश्चन से पूछा जाएगा कि find the resistance between the circuit A and B, या हो सकता है क्वेश्चन इस तरह रहेगा find the equivalent resistance between A and B. अब बताइए कि आप इसको किस तरह फाइंड आउट करेंगे, कैसे इसको फाइंड आउट करेंगे। तो बहुत लोगों के दिमाग में ये चल रहा होगा कि इसको ऐड कर दे रहे होंगे, या पिछला क्लास यदि आप लोग देखे होंगे तो आप लोग सॉल्व कर भी चुके होंगे, वो फॉर्मूला हम लोग बताए, थोड़ा हिंट हम लोग पढ़े थे, तो आप इसको सॉल्व भी कर दिए होंगे। लेकिन आप समझिए, यदि पिछला क्लास नहीं पढ़े तो कोई बात नहीं, इसी में आप समझिए कि आप इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो बहुत लोग ऐसा है कि आप इसको ऐड कर दे रहे होंगे, यानी two plus three plus four, और इसको ऐड करके आंसर लिख दे रहे होंगे four three seven two nine ohm, यानी इसका जो इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस होगा नाइन ओम। क्या ये सही है? बताइए, क्या ये सही है? नहीं, ये सही नहीं है, बिल्कुल गलत है। ये सही नहीं है बल्कि बिल्कुल रॉन्ग है। तो ये सही क्या है, किस तरह इसको सॉल्व किया जाएगा? एग्जाम में इसी तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए ध्यान दीजिए कि इसको सॉल्व करने के लिए कोई फार्मूला हमारे फिजिस्ट बनाए होंगे ना, तो वो कौन से फार्मूला बनाए, कोई तो फार्मूला बना होगा जिस पर इसको पुट करके या इसको अप्लाई करके, जिस फार्मूला को अप्लाई करके हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो वो कौन सी फार्मूला बनाए भाई, तो उसी को तो हम लोगों को समझना है कि वो कौन सी फार्मूला बना है और पैरेलल ग्रुप में ऐसा कौन सा फार्मूला को हम लोगों को फाइंड आउट करनी पड़ती है और उसका डेरिवेशन एग्जाम में पूछा जाता है। हम लोग कैसे उसको सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ही इजी मेथड से और बिना रटे हुए हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो उसको समझने के लिए हम लोगों को एक सर्किट तैयार करना पड़ेगा। तो उसको सर्किट को हम लोग तैयार कर लेते हैं, क्या कहते हैं, सर्किट को तैयार कर लेते हैं। तो चलिए सर्किट को तैयार करते हैं पहले। ये फॉर्मूला अभी दिमाग में रखिए, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग पीछे, अभी दिमाग में रखिए इसको। सर्किट इसी तरह बनाएंगे हम, ये सर्किट है, थ्री रेसिस्टेंस को हम कनेक्ट कर दिए हैं ये और बी के बीच में, और इस रेसिस्टेंस से हम लोग सेल को कनेक्ट कर देते हैं। किसको? सेल को। सेल का सिंबल तो आप लोग जानते ही होंगे। और यहाँ पर एक स्विच को भी हम लोग कनेक्ट कर देते हैं, स्विच का सिंबल ये होता है। फिर आगे हम जाते हैं तो यहाँ पर हम लोग ये एमीटर को भी लगा देते हैं भाई, एमीटर लगा देते हैं ताकि हम लोगों को करंट भी फाइंड आउट हो जाए। एमीटर लगा दिए और इस सर्किट को यहाँ से कनेक्ट कर दिए, कनेक्ट कर दिए, ये बन गया। ये जो है सो रेसिस्टेंस का सिंबल है, आप तो जानते होंगे, पढ़ भी चुके होंगे डायग्राम में। ये रेसिस्टेंस का सिंबल है, ये भी रेसिस्टेंस का सिंबल है, ये और ये जो है सो स्विच का सिंबल है और ये एमीटर है। तो इसको हम लोग डिनोट कर सकते हैं आर वन, इसको आर टू और इसको आर थ्री से। कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा होगा। आर वन, आर टू और आर थ्री से इसको डिनोट कर दिए। अब समझिए कि यदि इसको हम बैटरी से कनेक्ट करेंगे तो यहाँ से करंट तो फॉलो होगा, करंट तो फॉलो होगा। बैटरी को किसी वायर से कनेक्ट करने के बाद करंट फॉलो होती है ना, तो यहाँ भी करंट फॉलो होगी। और जब करंट फॉलो होगी, यहाँ तक आते आते I current follow हो जाती है और I current follow हो जाती है। और इस बैटरी से वोल्ट मिलता है, पोटेंशियल डिफरेंस। क्या मिलता है? पोटेंशियल डिफरेंस, जिसको हम लोग वोल्ट भी कह सकते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस भी फॉलो होगा भी। लेकिन ध्यान दीजिए कि पैरेलल ग्रुप में पोटेंशियल डिफरेंस हर रेसिस्टेंस पर सेम होता है। कितनों भी रेसिस्टेंस को हम ऐड कर देंगे बट उसका पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है। हम लोग सीरीज ग्रुप में समझे थे कि सीरीज ग्रुप में कितनों भी रेसिस्टर्स को एक साथ कंबाइंड रूप से हम लोग ऐड करेंगे तो वहां पर करंट सेम होती थी। क्या सेम होती थी? करंट सेम होती थी। बट यहाँ पर जो सेम होगी वह पोटेंशियल डिफरेंस। That means यहाँ यदि भी वोल्ट आती है तो इसे भी भी वोल्ट मिलेगा, इसे भी वोल्ट मिलेगा, इसे भी भी वोल्ट मिलेगा। यानी यहाँ से दस वोल्ट बैट यानी आती है दस वोल्ट, तो दस वोल्ट में दस वोल्ट नहीं नाइन वोल्ट ले लेते हैं, तो इसको भी थ्री वोल्ट मिलेगा, इसको भी थ्री वोल्ट, इसको भी थ्री वोल्ट, यानी इक्वल। ये नहीं कि इसको ज़्यादा मिल जाएगा, इसको कम मिल जाएगा, इसको ज़्यादा मिल जाएगा। वोल्ट जो भी होगा पोटेंशियल डिफरेंस तीनों रेसिस्टेंस में तीनों को सेम होगा, चाहे कितनों भी रेसिस्टेंस हम ऐड कर देंगे, ये जरूरी नहीं, बल्कि सभी को सेम ही मिलता है। तो ये समझ गए कि पोटेंशियल डिफरेंस पैरेलल ग्रुप में सेम होता है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि पैरेलल ग्रुप में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है।
और इलेक्ट्रिक करंट की बात रही तो इलेक्ट्रिक करंट हम लोग समझे थे, सीरीज ग्रुप में समझे थे कि जब एक ही वायर कलकत्ता से मुंबई तक कनेक्ट है तो उसमें इलेक्ट्रिक करंट जो जाती थी वह सेम जाती थी, इलेक्ट्रिक करंट सेम मिलता था, इक्वल होता था, यानी सीरीज ग्रुप में इलेक्ट्रिक करंट सेम होती थी। बट इसमें इलेक्ट्रिक करंट सेम नहीं होगी, यानी इसको आई वन करंट मिलेगा तो इसको आई टू करंट मिलेगा तो इसको I three current मिलेगा। मान लेते हैं कि नाइन ओम का करंट यहाँ फॉलो हो रही है, कितना, नाइन एम्पियर का, नाइन एम्पियर का करंट, तो हो सकता है कि इसको फोर एम्पियर मिल जाए, हो सकता है इसको टू एम्पियर मिल जाए, हो सकता है इसको three ampere, three two six four ten, ten इसको वन ही मान लेते हैं, तो कितना हो गया, नाइन हो गया ना, फोर फोर एट यानी एट हुआ, टू, टू एम्पियर तो नाइन हो गया। तो ये नाइन करंट जो देख रहे हैं हम कि इसको I one मिला, इसको ज़्यादा मिल गया, इसको कम मिला, इसको ज़्यादा मिल गया। तो पैरेलल ग्रुप में करंट का जो डिवीजन होता है ना, यहाँ आते आते करंट डिवाइड हो जाता है। पैरेलल ग्रुप में क्या होता है, करंट डिवाइड हो जाता है, हर सर्किट में करंट डिवाइड हो जाएगी। यहाँ भी देखिए डिवाइड हो गया, यहाँ भी डिवाइड हो गया, यहाँ भी डिवाइड हो गया। लेकिन जो डिवीजन होता है हर किसी को इक्वल नहीं मिलता है। जितना मिठाई इसको मिला उतना मिठाई इसको नहीं मिलेगा, जितना इसको मिला उतना इसको नहीं मिलेगा, यानी इक्वल नहीं मिलेगा, तीनों में भेदभाव होता है। तो ये फैक्ट हमेशा याद रखिएगा कि पैरेलल ग्रुप में, किसमें, पैरेलल ग्रुप में फर्स्ट पॉइंट ये है कि पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, या इसको इक्वल भी कह सकते हैं। और पैरेलल ग्रुप में इलेक्ट्रिक करंट जो है, इलेक्ट्रिक करंट डिफरेंट होता है, डिफरेंट होता है, डिफरेंट होता है, इलेक्ट्रिक करंट डिफरेंट होता है। ये समझ गए। अब खुद ही इमेज कीजिए कि हम लोग सीरीज ग्रुप में यदि पोटेंशियल डिफरेंस डिफरेंट था तो हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस को उसका फार्मूला फाइंड आउट करने के लिए पोटेंशियल डिफरेंस को इलेक्ट किए थे, पोटेंशियल डिफरेंस को इलेक्ट किए थे ना। बट यहाँ जो है इलेक्ट्रिक करंट जो है सो डिफरेंट है, तो हम लोग यहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट को सेलेक्ट करेंगे तभी ना हम लोगों को रेसिस्टेंस मिलेगा और उसका फार्मूला मिलेगा। इलेक्ट्रिक करंट को सेलेक्ट करेंगे तब ना, तो हम लोग इलेक्ट्रिक करंट का यहाँ से मान लेते हैं कि I current flow हुई, बट यहाँ पर बट गया, इसको I one I two I three हुआ। फिर से इस सर्किट में यदि यहाँ फ्लो होगा तो इसे भी टोटल जो मिलेगा I current, यानी जितना करंट यहाँ गया उतना करंट इस सर्किट में लौट आएगा, सर्किट में तो लौटेगा, तो I current इसे लौटाया। That means हम कह सकते हैं कि ये I current है वो I current I one plus I two plus I three के इक्वल है, हम कह सकते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा। इसको कह सकते हैं कि I current जो है I one plus I two plus I three के इक्वल है, तो वही तो हम लोग लिखे हैं I one plus I two plus I three.
अब यहाँ पर लिखें कि V plus V, V, यहाँ भी V वोल्ट है, यहाँ भी V वोल्ट है, यहाँ भी V वोल्ट है, तो इसको हम लोग एक ही रूप में हम लोग लिख सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक यदि एक ही वोल्ट जोड़ देंगे तो हम लोग ये लिख सकते हैं कि V वोल्ट पूरे को मिल गया। ये जो कनेक्ट किए हम यहाँ से ये सर्किट से ये सर्किट में कनेक्ट किए, आने ये तीनों कवर हो गया। क्या हो गया? तीनों कवर हो गया। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं इस सर्किट में। सर्किट को समझिए, इसको एग्जाम में डिराइव करना पड़ेगा और इसको ड्रॉ भी करना पड़ेगा। यदि इसको ड्रॉ नहीं कीजिएगा ना तो आपका एक दो नंबर कम हो सकता है, या आप किसी से एक दो नंबर पीछे हो सकते हैं, इसलिए इसको ध्यान से देखिए। तो ये समझ गए, तो हम इसको लिख सकते हैं according to this circuit I is equal to I one plus I two plus I three. लिखने में तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। I plus I is equal to I one plus I two plus I three. और हम लोग एक फार्मूला पढ़े हैं, एक वैज्ञानिक, एक साइंटिस्ट यानी एक फिजिक्स के बारे में पढ़े, जिसका नाम क्या है तो ओम्स लॉ है। ओम्स लॉ ने बोला था कि V is equal to I R होता है, ये तो जानते हैं, ओम्स लॉ तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि V is equal to I R होता है। अब यहाँ पर देखिए I है तो I को हम लोग आर को इधर लाएंगे तो आर इधर आ जाएगा, ये आर नदी के पार यदि जाता है तो मल्टीपल में रहता है तो डिवीजन में हो जाता है, हम लोग पिछला क्लास में भी पढ़ चुके हैं। तो इक्वल की इधर आएगा तो I is equal to V by R हो जाएगा। इसको समझने में दिक्कत नहीं ना हो रही है, दिक्कत हो रही होगी तो बोलिएगा। अभी ये बताइए कि दिक्कत तो नहीं हो रही होगी जहां तक हमको पता है। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि V by R is equal to V by R. यहाँ देखिए पोटेंशियल डिफरेंस सेम था, पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, सेम है, इसलिए इसको we one नहीं लिखेंगे बल्कि, लेकिन ये जो रेसिस्टेंस है वो अलग अलग है, तो हम लोग V बाय आर करते हैं तो आर वन लिख देते हैं, क्योंकि डिफरेंस जो है ये रेसिस्टेंस का अलग अलग डिफरेंस है या अलग अलग, इसलिए इसको हम लोग आर वन लिखे। फिर यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस सेम है, दूसरा सर्किट में लेते हैं तो V division by R one के जगह are to है तो हम लोग आर टू लिख देते हैं। ये कहाँ से लिख रहे हैं तो यहाँ से ओम्स लॉ से, ध्यान दीजिएगा ओम्स लॉ से लिख रहे हैं, प्लस में V is equal to R three. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा, ये हम लोग लिख सकते हैं, समझ गए। अब देखिए कि इसमें कोई चीज़ कॉमन मिल रहा है, कॉमन कोई चीज़ मिल रहा है, हाँ कॉमन मिल रहा है पोटेंशियल डिफरेंस भी, और जब पोटेंशियल डिफरेंस भी मिल रहा है तो उसको हम लोग धक्का दे करके बाहर कर देंगे, जाओ तुम्हारी ज़रूरत ही नहीं है, तुम यहाँ से काम क्रिया अपना ख़त्म कर लो। और इसको धक्का दे करके बाहर करेंगे और ये जब भी बाहर आ जाएगा तो वन बच जाएगा, वन बाई आर. और हम लोग पैरेलल ग्रुप के बारे में पढ़ रहे हैं तो पैरेलल पी यहाँ हम लोग लिख सकते हैं आर के नीचे, आर के नीचे हम लोग पी लटका देंगे, कोई दिक्कत है नहीं, लटकाने में क्या जाता है, लटका दिए, ये हो गया। अब देखिए कि भी है तो भी को हम लोग कॉमन ले लिए, यहाँ से यहाँ से यहाँ से, तो यहाँ वन बच गया, R one plus one by R two plus one by R three. यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा होगा। अब देखिए कि ये भी, ये भी इक्वल में है, ये इधर जाएगा डिवीजन में सेम हो जाएगा, और कोई भी चीज़ यदि सेम होता है तो उसका कहानी खलास, यानी वह भगवान के प्यारे होते हैं। तो यहाँ भी भी है, यहाँ भी भी है, ये तो बेचारा चल गया, ये बेचारा चल गया, भी का कहानी खत्म। अब क्या बच गया, तो बच गया one by R P is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three. ये जो है सो हमारा पैरेलल ग्रुप का फॉर्मूला है, ये पैरेलल ग्रुप का फॉर्मूला है। अब गौर कीजिए कि जो हम लोग क्वेश्चंस देखे थे उस क्वेश्चंस में इस फार्मूला को सेट कर देंगे ना तो वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगी, यानी इस फार्मूला पर उसको क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो पैरेलल ग्रुप का डेरिवेशन ये है। अब समझिए कि यहाँ आर थ्री तक है, आर थ्री तक है, यहाँ थ्री रेसिस्टेंस लगा इसलिए हम लोग आर थ्री तक लिए। यदि रेसिस्टेंस को बढ़ाया जाएगा तो यहाँ भी हम लोग बढ़ा देंगे, हम लोग लिख भी देते हैं उसको समझने के लिए, भाई लिखने में क्या दिक्कत है, लिख देते हैं। यानी जब रेसिस्टेंस बढ़ेगा तो one by R P is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three dot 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 dot, जितना आर वन हो सकता है आर एन तक हम लोग ले लेंगे। ये जो है सो पैरेलल ग्रुप का फॉर्मूला है, ये डेरिवेशन हुआ पैरेलल ग्रुप का। आप सही से अच्छा से इसको देख लीजिए क्योंकि एग्जाम में ये पूछा जाता है। यदि डेरिवेशन नहीं पूछा जाएगा तो हो सकता है इसके बेस पर क्वेश्चंस पूछ लिया जाए या डेरिवेशन पूछ लिया जाए, लेकिन पूछा जाता है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है ये कि पैरेलल ग्रुप में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है या डिफरेंस होता है, तो पैरेलल ग्रुप में पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल होता है, डेट मीन सेम होता है, बट इसमें इलेक्ट्रिक करंट जो है सो डिफरेंस होती है। ये तो हम लोग पढ़े कि डिफरेंस कैसे होती है, इसके बारे में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो इसको समझ गए। अब हम लोग कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी समझ लेते हैं जो एग्जाम में ऑब्जेक्टिव के तौर पर पूछा जाता है। अब हम लोग पैरेलल ग्रुप और सीरीज ग्रुप का कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज को भी समझ लेते हैं। पैरेलल ग्रुप जो होती है ना, पैरेलल ग्रुप, इस पैरेलल ग्रुप को हम लोग अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमारे घर में जो बोर्ड वगैरह लगी है वह पैरेलल ग्रुप में लगी है, बट सीरीज ग्रुप जो है सो हम लोग घरों में नहीं, बल्कि जो लाइन दिख रहा होगा आपको ना, तो वो लाइन जो है सो सीरीज ग्रुप में लगी होती है, वो सीरीज ग्रुप में कनेक्टेड होता है। पैरेलल ग्रुप में और सीरीज ग्रुप में कुछ डिफरेंस इस तरह है कि ये पैरेलल ग्रुप हो गया, पैरेलल ग्रुप, और ये है सीरीज।
पैरेलल ग्रुप में हम लोग एक चीज़ ये देखें कि पैरेलल ग्रुप में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वह पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल होता है, ये तो हम लोग समझे थे। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि पैरेलल ग्रुप में potential difference, potential difference exam में पूछा जाता है इसलिए हम लोग लिख रहे हैं इक्वल होता है। पैरेलल ग्रुप में पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल होता है, बट इलेक्ट्रिक करंट जो है सो सेम होता है, नहीं इलेक्ट्रिक करंट डिफरेंट होता है, इलेक्ट्रिक करंट, करंट डिफरेंट होता है, इलेक्ट्रिक करंट डिफरेंट। जस्ट इसका उल्टा सीरीज ग्रुप में होता है। सीरीज ग्रुप में क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस सेम हो, डिफरेंस होगा, और इलेक्ट्रिक करंट जो होगा इक्वल होगा, इक्वल या सेम कुछ भी लिख सकते हैं। यह फैक्ट दो अंतर है, ये पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में, यह पूछा जाएगा, इसलिए हम लोग इसको लिख लिए। सीरीज ग्रुप में यदि कोई सीरीज ग्रुप में किसी को कनेक्ट किया जाता है, कोई कंपोनेंट को कनेक्ट किया जाता है एक से ज़्यादा कंपोनेंट को, तो उसमें क्या होता है कि यदि एक कंपोनेंट खराब हो गई ना तो सारे कंपोनेंट खराब हो जाएंगे, सारा बंद कर देगा, सारा काम नहीं करेगा। बट पैरेलल ग्रुप में यदि एक कंपोनेंट खराब हो जाएगी तो सारा कंपोनेंट काम करेगा, यानी सिर्फ एक ही कंपोनेंट पर ये प्रॉब्लम होगी यानी खराब होगी। तो जैसे कि हमारा बोर्ड है, ये बोर्ड है, बोर्ड है, हमारे घरों में बोर्ड लगा होता है ना, तो ये बोर्ड है, इस बोर्ड से कई तरह के वायर निकले हैं, कई वायर निकले, बट इस वायर में किसी तरह का फॉल्ट हो गया तो सिर्फ यही बल्ब जो है सो जलने के लिए बंद होगा, लेकिन ये बल्ब तो जलेगा, ये बल्ब तो जलेगा, ये बल्ब तो जलेगा। लेकिन सीरीज ग्रुप में, सीरीज ग्रुप में क्या होता है, सीरीज ग्रुप जैसे कि हम लोग फेयरली लाइट यूज करते हैं मैरिज सेरेमनी, शादी विवाह में, चाहे कोई फंक्शन में, चाहे कोई झिकमिकिया लाइट ना होता, झिकमिकिया लाइट, वो झिकमिकिया लाइट जो है सो सीरीज ग्रुप में वो अरेंज होता है। उसमें यदि एक वायर भी कट जाएगा ना तो पूरे लाइट भी बंद हो जाता है, नहीं जलेगा। एक वायर भी उसमें कटना नहीं चाहिए, न तो पूरे वायर ही बर्बाद कर देता है और किसी में कोई भी बल्ब नहीं जलता क्योंकि वह सीरीज ग्रुप में होती है। लेकिन पैरेलल ग्रुप में आप खुद समझिए, पैरेलल ग्रुप में एक कंपोनेंट यदि फेल हुआ तो सारा कंपोनेंट काम करता है। अब बात रही कि इसको सीरीज ग्रुप में क्यों नहीं कनेक्ट करते हैं हमारे घरों में, तो सीरीज ग्रुप में कनेक्ट करने के लिए बहुत सारे रीजंस हैं, क्योंकि सीरीज ग्रुप में कनेक्ट करने के बाद एक कंपोनेंट फेल होता है तो सारा कंपोनेंट फेल हो जाता है। यदि सीरीज ग्रुप में किसी के घर में कनेक्टेड है और उस घर में मान लेते हैं किसी का न्यू नवेली शादी हुआ और उसकी जो दुल्हन है वह आई है, फर्स्ट नाइट है और फर्स्ट नाइट के दिन गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। समझिए कि यदि सीरीज ग्रुप में कनेक्टेड है और किसी का दुश्मनी हुआ और उसका एक तार या एक वायर काट दिया तो उसका फैन तो बंद हो जाएगा, और जब उसका फैन बंद होगा, उसका कूलर बंद होगा या उसका एसी बंद होगा तो समझिए क्या होगा उस कंडीशन में, क्या होगा उन लोगों के साथ, सारा का सारा जो भी प्लानिंग है सारा प्लानिंग चौपट हो जाएगा, होगा ना। तो इसीलिए सीरीज ग्रुप में किसी के घरों में कनेक्टेड नहीं किया जाता है, यानी जो भी बल्ब हमारे घरों में कनेक्टेड है वह पैरेलल ग्रुप में है, लेकिन जो फेयरली लाइट होती है जिसको हम लोग कहते हैं जो झिकमिकिया लाइट वगैरह, उसको सीरीज ग्रुप में कनेक्टेड किया जाता है। तो ये समझ गए। अब इसके बेस पर एक दो को क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लेते हैं पैरेलल ग्रुप से, तो हम लोगों को अच्छा से समझ में आ जाएगा। क्वेश्चंस, वही क्वेश्चंस लेते हैं जो क्वेश्चंस हम लोग फर्स्ट में देखे थे। एक सर्किट है और इस सर्किट में थ्री रेसिस्टेंस कनेक्टेड है, ए और बी, टू ओम, थ्री ओम, फोर ओम। तो यहाँ बोल दिया है कि find the equivalent resistance between circuit A and B, ये क्वेश्चंस हैं। Find the equivalent resistance between circuit A and B, कैसे फाइंड करेंगे? तब इसको हम लोग अब आसानी से फाइंड करेंगे। देखेंगे कि ये सर्किट ये है और ये सर्किट बी है, इसमें जो एक वायर है आकर के यहाँ बट गया, यहाँ पर अलग है, यहाँ पर ही अलग है, यहाँ पर अलग है। यदि एक वायर आकर के बट गया और रेसिस्टेंस जो है सो पैरेलल ग्रुप में कनेक्टेड है, तो हम लोग पैरेलल ग्रुप का फॉर्मूला लगाएंगे। पैरेलल ग्रुप का फॉर्मूला हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं कि one by R P is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three. कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा होगा। इसका वैल्यू हम लोग पुट कर देंगे, वन बाई आर वन का two plus one by R three का थ्री प्लस वन बाई इसका फोर पुट कर दिए। अब इसका एलसीएम हम लोग ले लेंगे, एलसीएम कितना आ जाएगा, ट्वेल्व एलसीएम आ जाएगा, यानी टू से सिक्स प्लस थ्री से फोर प्लस फोर थ्री, यही ना होगा। आप सॉल्व कर लेना, यही है छः six four ten three, ten three thirteen plus twelve, यानी वन बाई आर पी जो निकला, one by R P is equal to thirteen by twelve, यही थर्टीन बाई ट्वेल्व। लेकिन हम लोग ये आर पी यदि निकालेंगे तो ट्वेल्व बाई थर्टीन ओम, यही तो इसका आंसर होगा, यही तो इसका आंसर होगा। समझ गए कैसे बन गया। अब इसको सिर्फ फॉर्मूला में पुट करना है। ये तो एलसीएम आप लोग निकालने जानते होंगे, एलसीएम जानते होंगे क्या किया जाता है एलसीएम में, ये तो जानते होंगे, बहुत पहले से आप लोग पढ़ रहे हो।